दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एंड्रयू जैक ने ना इस वक्त इंटरनेट पे एकदम धमाल मचा के रखा हुआ है और इस वक्त हर जगह पर छाए हुए हैं। देखो, इनकी फिजिक इस वक्त पे कुछ ज़्यादा ही ट्रिमेंडस तरीके से ग्रो होती हुई नज़र आई। हाल ही में एंड्रयू दिखे कुछ इस तरीके के अपने एक नए अवतार में। क्यों नया बोल रहा हूँ? क्योंकि इनकी जो मसल बैलीज है ना, ऐसा लग रहा है कि पहले से भी और ज़्यादा राउंड हो गई है। बॉडी में पहले से ज़्यादा साइज़ दिखाई दे रहा है। पर्टिकुलरली अगर हम बात करें तो सबसे पहले इनके जो शोल्डर्स हैं, जिसका इन्होंने पोस्ट डाला आपसे दो दिन पहले, बहुत ही बोल्डर शोल्डर्स दिख रहे हैं, यानी कि बहुत ही राउंड दिख रहे हैं। देखो, एंड्रयू जैक के पास पहले भी बहुत अच्छे डेल्ट्स रहे हैं, पर इस बार ऐसा लग रहा है कि इन्होंने कुछ मास पुट ऑन किया है। इनकी अगर मैं बात करता हूँ ओवरऑल बाइसेप्स और ट्राइसेप्स की, तो वो पहले से ज़्यादा बड़े दिख रहे हैं। फ्रंट डबल बाइसेप करते दौरान इस वक्त एंड्रयू हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दिए। पहले ये कुछ अलग स्टाइल से करते थे, थोड़ा सा हाथ दूर रख के फ्रंट डबल बाइसेप करते थे, तो उस वजह से ना इनका बाइसेप उतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नज़र नहीं आता था। लेकिन इस बार तो ऐसा लग रहा है कि इन्होंने साइज भी ऐड किया है और पोजिंग भी चेंज कर ली है। एंड्रयू की आप ये सारी जो फिजिक देख रहे हो ना, ये सारी फोटोज़ ली गई थी 4.5 वीक्स आउट टेक्सास प्रो से, और अभी टेक्सास प्रो होने में बचे हैं तीन हफ्ते, यानी कि ये फोटोज़ रिसेंट नहीं है पर पोस्ट अभी की गई हैं इंटरनेट पे। इसका मतलब एंड्रयू अभी और ज़्यादा तगड़े दिख रहे होंगे। तो इन फोटोज़ ने, इन कार्टूनिश लुकिंग फोटोज़ ने ना काफ़ी सारे लोगों को शॉक कर दिया कि ये अगर ऐसे अभी दिख रहे हैं तो इस वाले शो को जीतना तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। टेक्सास को जीत करके Olympia में जब इस साल जाएंगे तो ये कितनी कड़ी चुनौती देंगे अपने से ऊपर के एथलीट्स को। पिछली बार ना ब्रैंडन करी से हार गए थे ये Olympia में, ये आए थे फिफ्थ, करी आए थे फोर्थ। तो इस बार ऐसा लग रहा है कि एंड्रयू ना फोर्थ प्लेसिंग अपनी लेकर के आ सकते हैं और ऐसे में बहुत दमदार एक कंटेंडर बन जाएंगे ऊपर के टॉप थ्री एथलीट्स के लिए भी। कहीं ना कहीं अभी भी आप देखो तो एंड्रयू जैक जो थोड़ा बहुत लैग कर रहे हैं ना, वो अपने लेग्स के अंदर पीछे होते हुए दिख रहे हैं compare to his upper body, क्योंकि अपर बॉडी ग्रो कर चुकी है। ओवरऑल बॉडी के अंदर ऐसा लग रहा है जैसे कि ना ग्रेनीनेस अभी ऐड हो गई है, इसीलिए एंड्रयू जैक बहुत ही ज़्यादा फिनोमिनल अपने इस नए अवतार में नजर आए, इसीलिए सब लोग बहुत तारीफ कर रहे हैं इनकी। तो एंड्रयू का जो नया वर्जन है, ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे लोगों को चौंका देने वाला है। ऐसा लग रहा है कि एक बिल्कुल ही बॉडी बिल्डिंग के ना कुछ नए डायनामिक्स ये एक्सप्लोर करने वाले हैं अपनी इस फिजिक के साथ में, क्योंकि आप देखो फ्रंट डबल बाइसेप करते हुए ये एंड्रयू जैक इस तरीके से पहले नहीं दिखे। बाइसेप्स ट्राइसेप्स ऐसे हैंग कर रहे हैं जैसे कि फ्लेक्स व्हीलर के करा करते थे। तो बहुत हद तक ये उनकी याद दिला रहे हैं, पहले उनके साथ में ये काम भी करते थे। चेस्ट भी पहले से और ज़्यादा इनकी भारी लग रही है। तो बॉडी 4.5 वीक्स आउट की है, तो इसीलिए अभी का जो अपडेट होगा वो और भी ज़्यादा इनका तगड़ा होगा। देखते हैं, एंड्रयू वैसे ज़्यादा अपडेट्स तो देते हैं नहीं, लेकिन जब ये हमें टेक्सास में दिखेंगे तो क्या करते हैं, मैटर यही करेगा कि उस शो में ये सारे एथलीट्स को भी, सारी ऑडियंस को भी इंप्रेस कर दे और ये दिखा दे कि क्या कर सकते हैं ये आने वाले इस साल के Olympia में। ये थे एंड्रयू जैक्ट। इनके बाद अगर हम चलें तो अगला अपडेट आ जाता है यहाँ पर कियोन पियर्सन के ऊपर। कियोन ने अभी देखो कुछ टाइम पहले भी गेस्ट पोजिंग करी थी, कियोन ने अब दोबारा से भी एक और गेस्ट पोजिंग कर ली है। तो हाल ही में कियोन कुछ पुराने लेजेंडरी शॉट्स हिट करते हुए नजर आए, जैसे कि एक ये वाला पोज हो गया जो पुराने ज़माने के बॉडी बिल्डर्स करा करते थे, और उसके बाद दूसरा इनका ये वाला front double bicep type pose है जो पुराने ज़माने के बॉडी बिल्डर्स करा करते थे। आप दोनों पोजेस के अंदर देखो, पर्टिकुलरली जो उन्होंने सेकंड वाली अपनी फोटो डाली है, इसके अंदर कियोन का जो कमाल का टेपर है ना, ज़बरदस्त लेट्स और एकदम स्मॉल वेस्ट और एब्स भी बहुत अच्छे दिख रहे हैं। इनकी जो लेग्स है वो भी बहुत ज़्यादा इसमें बड़े बड़े दिख रहे हैं। क्योन का यही वाला एक कमाल का जो फ्रेम और स्ट्रक्चर है ना, उनको इस साल भी लगता है कि ट्रॉफी दिलवा देगा और आगे नहीं आने देगा शॉन क्लैरिडा को इनसे। तो फ़िलहाल क्योन ये लिखते हैं कि जो उनके कोच है, यानी कि पैट्रिक टोर, उन्होंने इनको हाई कार्ब्स दिए एक दिन पहले और इसीलिए क्योन ऐसे लग रहे थे जैसे कि मानो एक मेंस ओपन बॉडी बिल्डर दिख रहे हैं। और सच में ये साइज़ इनका ऑन स्टेज साइज़ से बड़ा है। पिछले साल का इनका स्टेज साइज़ आप देखो, काफ़ी छोटे लग रहे हैं। इस बार तो सच में ये एक मेंस ओपन बॉडी बिल्डर दिख रहे हैं। 212 के अपने इस साइज़ से काफ़ी बड़े दिख रहे हैं ये अभी के हाल में। ये साइज़ ऐसा है कि अगर ये अभी भी एक किसी ओपन कैटेगरी में कम्पीट करते हैं, किसी एक मॉडरेट टू लो शो में भी, ये आसानी से उसको जीत जाएँगे। कोई बड़ी बात नहीं है, ये एक अच्छी प्रोफ़ाइल हाई एक स्टैंडर्ड वाले शो को भी जीत जाए, नामी शोज़ जैसे हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि अभी शिकागो प्रो होने वाला है, अगर ओपन कैटेगरी में आए तो उसको भी जीत सकते हैं ये। Olympia के लिए मेंस ओपन में इस साल क्वालिफाई कर सकते हैं ये, उस लेवल की इनकी फिजिक है। ऑब्वियसली ये अभी ऑफ सीजन में है, तो ये मैंने सिर्फ एक एग्जांपल दिया शिकागो का, क्योंकि शिकागो तो बिल्कुल होने वाला है, तो जाहिर है ये किसी भी ना तो ओपन शो में कम्पीट कर रहे हैं और ना ही इनकी फिजिक शो रेडी अभी है, क्योंकि ये एक अभी ऑफ सीजन में चल रहे हैं ट्वेल्व वीक्स आउट Olympia से। कहने का लेकिन ये मकसद है दोस्तों कि क्योन की ये फिजिक ना इनको Olympia में टॉप सेवन टॉप एट कंटेंडर्स में रख सकती है, अगर ये बिल्कुल तगड़ी फुलनेस अपनी बैक और ग्लूट्स में भी लेकर के आ जाते हैं, क्योंकि देखो इन्हीं के स्ट्रक्चर के आसपास दूसरे टॉप टेन कंपेटिटर्स कम्पीट करते हैं। कुछ तो टू ट्वेल्व से निकले हैं, जैसे कि टोनियो बर्टिन। पिछले साल टोनियो बर्टिन मिस्टर Olympia के अंदर एट्थ प्लेसिंग लेकर के आए, और अभी भी आप कंपेयर कर लो टोनियो कियोन के आगे स्टैंड भी नहीं करते हैं, ना तो इतने अच्छे साइज में वो इतने इनके आगे स्टैंड करते हैं, ना इतने अच्छे उनके प्रपोर्शंस है। वो अगर एट्थ आ सकते हैं तो कियोन तो फिर भी सेवन्थ आ सकते हैं। ये है कियोन का लेवल, और अभी की ये फोटो तो इस लेवल से भी थोड़ी और ऊपर हो चुकी है। कियोन के गेम प्लान बिल्कुल ही अलग हैं और इसीलिए वो इस साल 212 में भी दोबारा अपना टाइटल जीतना चाहेंगे। मुझे लग रहा है कि बहुत चांसेस हैं कि वो शॉन क्लैरिडा को फिर से इस साल हरा दे। फिलहाल ये थी इनकी अभी की फिजिक, लग रहे हैं एकदम ही फैबुलस। आप बताना आपको इनका ये अपडेट कैसा लगा। इनके बाद अगर हम चले तो दोस्तों पूरा ये अपडेट आ जाता है यहाँ पर शिकागो प्रो के ऊपर, जो आज शुरू हो चुका है। अब देखो शिकागो एक ऐसा शो नहीं है जिसमें कि सिर्फ मेंस ओपन कैटेगरी हो, इसमें सारी ही कैटेगरीज है तो सही, लेकिन वो सारी कैटेगरीज ना नामी बॉडी बिल्डर्स से भरी हुई है। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं मेंस ओपन कैटेगरी की। मेंस ओपन के अंदर हम देखेंगे कि कुछ जाने पहचाने से नाम है, हालांकि बड़े नहीं है पर हम फैमिलियर है, जैसे कि हसन मुस्तफ़ा इसके अंदर कंपीट करेंगे। उसके बाद फिल क्लाहर भी इसमें आने वाले हैं। इसके अंदर आपको दिख जाएंगे व्लैड शुकोर्च को, थोड़ा सा नाम इनका गलत प्रोनाउंस जरूर हम करते हैं, पर हमें पता है जो इनकी पोटेंशियल है वो कितनी ज़बरदस्त है और क्या राउंड शोल्डर्स आते हैं इनके, बहुत ज़्यादा बड़े डोमिनेटिंग। इसके अंदर स्टैनिमल भी कम्पीट करने वाले हैं जो एक टाइम पर शॉन रोडन के साथ ट्रेन करा करते थे। उनके अलावा यहाँ पर नाथन एपलर कम्पीट कर रहे हैं, तो नाम जाने पहचाने हैं। हाँ ये बात सच है कि ये नाम बिल्कुल ऐसे नहीं है कि टॉप टेन Olympia में भी अपनी जगह बना पाए। हाँ व्लैड शुकोर्च को लेकिन एक अलग एथलीट है, ये दमदार एथलीट है। थोड़ी सी मैं और बात करना चाहूँगा इन एथलीट्स की। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ हसन मुस्तफ़ा की, तो हसन टोरंटो प्रो में जीत नहीं पाए थे। उसके बाद इन्होंने वैंकूवर खेलना था, पर वो इन्होंने स्किप करा और अभी शिकागो में खेल रहे हैं। मोहम्मद फूडा भी इसके अंदर कम्पीट कर रहे हैं, इजिप्शियन बॉडी बिल्डर, और ये हसन मुस्तफ़ा के साथ इसमें कम्पीट करते हुए, बैटल करते हुए हमें नजर आएंगे। व्लैड शुकोचको की अगर बात करूं तो वो ज़बरदस्त कंडीशनिंग और बड़े बड़े अपने शोल्डर्स दिखाएंगे। ग्लूट्स भी इनके रिप्ड आते हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि डोमिनेट करे इस लाइनअप को। मतलब ऐसा हो सकता है कि व्लैड इस वाले लाइनअप में जीत जाए। फिल क्लाहर हमें पता है कि अब उस लेवल पे नहीं रहे जैसे कि 2020-21 में कम्पीट करा करते थे। आ, फिल क्लाहर अपनी कंडीशनिंग अब थोड़ी सी इनकी नीचे ज़रूर गिरी, लेकिन ज़्यादा करके जो इनकी गिरी है ना, स्किन बहुत ख़राब हो गई है, वो झुर्रियाँ दिखने लग गई है, और क्यों ना हो इनकी एज भी अच्छी खासी है। इस वक्त पे भी फिल क्लाहर 49 ईयर्स के हैं, वैसे 50 ईयर्स के भी ये हो सकते हैं, बट 49 ईयर्स का एक अंदाज़ा निकाला जा रहा है। नाथन एपलर पुराने टू ट्वेल्व एथलीट, और वो भी इसमें कम्पीट करेंगे। फिलहाल जब तक मैं ये वीडियो डालूंगा ना, तब तक आप शायद रिजल्ट्स भी देख चुके होंगे। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मेंस फिजिक का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। सदीक हेडजोविक ने दिखा दी है अपनी बॉडी और इस तरीके से ये दिखाई दे रहे हैं। आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा इनकी फिजिक लग रही है ऑफ साइड पे। ऑल दो सदीक जब प्रेप कर रहे थे तो कहानी बिल्कुल ही अलग थी। हमें पता है कि इस बार इनके पास में चैलेंज था 19 एलबीएस का वजन लूज़ करने का, और सदीक का टारगेट था 209 तक आना ही आना था उनको, और 209 तक वो आए, लेकिन नतीजा क्या निकला, स्टेज पर बॉडी ख़राब हो गई उनकी उस वजह से इनके एब्स बिल्कुल ही वॉश्ड आउट हो गए। अच्छा, अपडेट्स में ऐसा नहीं लग रहा था, अपडेट्स में इनके एब्स दिखाई दे रहे थे, पता नहीं स्टेज पर ये क्या हुआ, इतने वाटरी क्यों लग रहे हैं। बिल्कुल बॉडी ने वो एक जो रिब्डनेस थी ना, जो इनकी leading up to the show हमें अपडेट्स में दिख रही थी, वो रिब्डनेस गायब ही हो गई बिल्कुल। एब्स तो ऐसे दिख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ऐसा ट्रॉल किया जा रहा है इनको, आप देख सकते हो लोग किस किस तरह के कमेंट्स कर रहे हैं। पोजिंग से भी लोग इनकी कोई खास खुश नहीं है, इवन तो सदीक अच्छे पोजर के रूप में जाने जाते थे, पर अभी भी लोग कह रहे हैं कि अब ये वाली पोजिंग मत करो, 2012 में आप करा करते थे, इससे कोई आप बहुत तगड़ा इम्पैक्ट नहीं डालोगे। रिजल्ट्स जब आते हैं मेंस फिजिक के निकल करके, तो सदीक हेडजविक का ये मानना था कि वो इस शो को जीतेंगे ही जीतेंगे, और बहुत ज़्यादा वो चाहते थे किसी भी हद तक इस शो को बस जीत जाएं। पर इस शो के रिजल्ट्स कुछ इस तरीके से गए कि इसमें सिक्स्थ नंबर मिलता है सदीक हेडजविक को। ये थे स्टार ऑफ the show और छठे नंबर पर ही आते हैं। तो डेफिनेटली सदीक ऑफ ही दिखाई दिए और कहीं ना कहीं पीक इनसे मिस हुई है। ये इतना ड्रास्टिक एक वेट लूज़ करने के चक्कर में ना बॉडी वापस से वो फुलनेस और वो हार्डनेस, वो ड्राइनेस अचीव नहीं कर पाई। बस वेट लूज़ कर दिया, 209 पाउंड्स पे आ गए किसी तरीके से, लेकिन इनका जो एक बेस्ट आउटपुट निकलता वो कहीं ना कहीं 215 220 पाउंड्स के आसपास निकल रहा था। पर अब डिवीजन अलाउ नहीं करती ना कि आप अपने हिसाब से कितने भी वजन पे कम्पीट कर लो। आपको अगर 209 की लिमिट दी गई है अपनी हाइट के हिसाब से तो 209 में ही खेलना पड़ेगा। तो उन्होंने पीक मिस कर दिया। आप देखोगे सदीक के लेग्स कितने बड़े हैं, तो जाहिर है कि ये बॉडी मेंस फिजिक के लिए तो अब नहीं रह गई है। लेग्स में इतना वज़न इनका इंक्लूड हो जा रहा है। तो इतने बड़े लेग्स, इतना बड़ा एक स्ट्रक्चर इनका हो चुका है, तो इनको क्लासिक में अगर ये कम्पीट करते जैसे पहले करा करते थे तो ज़्यादा बेटर शायद ये बॉडी दिखा पाते। तब इनकी बॉडी ना फुल भी दिखती, रिप्ड भी दिखती, पर यहाँ पर तो उन्होंने ना तो पब्लिक को इम्प्रेस करा और ना ही ये खुद इंप्रेस हो पाए होंगे। अपने अंदर ही इनको एक सेल्फ डाउट ज़रूर आया होगा इस वाली फिजिक को देख करके। छठा नंबर इनको इसमें मिलता है। और सदीक ने अब जो भी यहाँ पे गलतियाँ करी होंगी शो में, वो I hope अगले वाले शो तक ये सुधार लेंगे, क्योंकि ये ज़रूर पॉसिबल है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि सदीक अब कोई बिल्कुल अगला कोई शो पकड़ ले, पॉसिबल है दुबई प्रो खेल ले। बस इस बार इस शो में हुई अपनी गलती को इन्हें समझना है और ये भी देखना है कि जजेस ने शिकागो प्रो के अंदर इनको फीडबैक क्या दिया, क्योंकि वही मायने रखता है। दोस्तों अभी से दो दिन पहले हार्डी शुपन ने अपनी एक ये रील शेयर करी थी जिसके अंदर इन्होंने ये लिख दिया कि let's go lightning fast violent violent wild wild for a revenge, और इन्होंने ये लिख दिया तीस परसेंट। आपको याद होगा इससे पहले एक समय पे इन्होंने एक अपडेट डाला था कुछ टाइम पहले जिसमें इन्होंने लिखा था कि ये बीस परसेंट पे है। तो हार्डी की परसेंटेज तो ऊपर जा रही है Olympia के साथ साथ, देखना होगा ये तीस परसेंट पे अगर ऐसे हैं तो हंड्रेड परसेंट पे कैसे होंगे, क्योंकि अभी से आप इनकी फ़िज़ीक देख सकते हो, ये फ़िज़ीक सच में यार बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं लग रही साइज़ में, कुछ ज़्यादा ही राउंडनेस और साइज़ इन्होंने ऐड कर लिया ऐसा लग रहा है। और हार्डी के ना अब बॉडी में कुछ भी कमी तो बची ही नहीं है। इस साल आर्नोल्ड क्लासिक के अंदर इन्होंने ऐसी फिजिक दिखाई थी जो इनकी लाइफ की बेस्ट फिजिक थी। ऐसे में बहुत मुश्किल हो जाता है एक एथलीट को दोबारा से रिपीट करना सेम फिजिक, और Olympia में ऐसी प्रॉब्लम्स होती है कि हर बार एथलीट पीक नहीं कर पाता उस तरीके से। हार्डी हमेशा पीक करते हैं, पर इस बार जो सुप्रीम इन्होंने आर्नोल्ड में कंडीशनिंग दिखाई ना, वही कंडीशनिंग ये Olympia में भी ला पाएंगे, इस चीज़ पे थोड़ा डाउट आता है। वजह ये कि इन्होंने आर्नोल्ड अभी से कुछ महीने पहले खेला और आर्नोल्ड और Olympia के बीच में छः सात महीने का गैप है। इन छः सात महीनों के अंदर वापस बॉडी को वैसा ही पीक करके लाना टफ हो जाता है, पर सारे डाउट तब दूर हो जाते हैं जब ये तीस परसेंट बॉडी इनकी इस तरीके से दिखने लग जाती है। हार्डी जिस तरीके से पागल होकर के चल रहे हैं ना, वो तो बस ऐसा है कि मैंने पहले भी बताया था ना आपको, घायल शेर भूखा बैठा हुआ है, कब शिकार मेरे सामने आए और कब मैं झपट पड़ूं। इनको भी Olympia का वो सैंडो उसी तरीके से झपटना है। और सच में हार्डी की ये फिजिक अभी की जो ये दिखा रहे हैं कुछ ज़्यादा ही श्रेडेड, कुछ ज़्यादा ही राउंड लग रही है। ये फिजिक ऑफ सीजन वाली तो लग ही नहीं रही है, ये फिजिक बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि बस पंद्रह बीस दिन बाद ये Olympia में खेलने, ये बिल्कुल फिफ्टीन डेज आउट या ट्वेंटी डेज आउट की फिजिक दिख रही है, इतने ज़्यादा ये कंडीशनड है। अभी Olympia आने में दोस्तों सिर्फ तीन महीने रह गए, तो सारे एथलीट्स बिल्कुल प्रिपेयर हो चुके हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट उनको पता है कि वो किस तरीके से दिखने वाले हैं। अब से बारह हफ्ते बाद सबकी तैयारियाँ शुरू हो चुकी है Olympia की, और हार्डी भी उनमें से एक ही आते हैं। देखो मैं तो चाहता हूँ हार्डी शुपन को इस साल जीतते हुए देखना, पर ये एक बायसनेस होगी मेरी अगर मैं ऐसा बोलता हूँ, क्योंकि डेरेक भी अपनी जगह तगड़े हैं, सैमसन भी हैं।
ऐसे में हार्डी शुपन भी कहीं ना कहीं यार अपनी डोमिनेंस बार बार इसी वाली फिजिक से साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये इनका थर्टी परसेंट था तो देखना हम चाहेंगे कि इनका हंड्रेड परसेंट क्या होगा। अब दोस्तों देखो, हार्डी की बात हुई, एथलीट्स प्रिपेयर होने की बात हुई, तो यहाँ पर अगला अपडेट ना ब्रैंडन करी से जुड़ा हुआ आ जाता है। फिलहाल ना अब्दुल्ला ने एक बहुत बड़ी बात बोल दी करी के लिए। उन्होंने ये बताया कि मैंने ब्रैंडन करी को क्यों छोड़ा, उन्होंने कहा मैंने छोड़ा है उनको। अब्दुल्ला का ये मानना है कि ब्रैंडन करी में अब वो बात नहीं रही जिसके चलते उनको एक टाइम पे तो बिलीव था कि ये एथलीट मिस्टर Olympia बन सकता है, पर आज अब्दुल्ला को ये नहीं लगता कि ब्रैंडन मिस्टर Olympia दोबारा बन सकते हैं, इसीलिए उन्होंने उनको छोड़ दिया।
And I win with him Arnold, I win with him Olympia. This time I feel in my heart will never win and uh, will never uh, prepare him to lose.
Abdullah ने बोला देखो भाई सीधी सी बात है, मेरा जो बिजनेस चलता है वो तो COACHING देने से ही चलता है और एथलीट्स जब कोई शोज जीतते हैं तो उसमें से मेरा एक परसेंटेज होता है, ये बात उन्होंने पहले बोली थी। अब क्योंकि उनको नहीं लगता कि ब्रैंडन करी दोबारा मिस्टर Olympia बन सकते हैं, तो उन्होंने कहा मेरे लिए भी एक ये घाटे का सौदा था उनके साथ में अब काम करना, इसीलिए मैंने उनको छोड़ दिया। और अब्दुल्ला ने यह भी बोला कि ब्रैंडन ने अभी तक भी Olympia की प्रेप स्टार्ट नहीं करी है और इसीलिए उनको लगता है कि ब्रैंडन अगर चाहे भी ना तो भी इस साल अपना बेस्ट पैकेज नहीं लेकर के आ सकते। देखो आप साफ-साफ देख रहे हो हार्डी शुपन कैसे दिख रहे हैं, Olympia की प्रेप कितनी तगड़ी चल रही है। सारे लोग जो टॉप कंटेंडर्स हैं including Derek Lunsford, Samson Dauda, Andrew Jacked जो कम्पीट करने वाले हैं, ये सभी लोग Olympia के लिए कितने ज़्यादा तैयार चल रहे हैं हमें पता है। और सच ये बात है कि ब्रैंडन का हमें कोई अपडेट नहीं है, पता ही नहीं वो क्या कर रहे हैं, किस कोच के साथ में है। तो शायद अब्दुल्ला की इस बात में पॉइंट हो सकता है कि ब्रैंडन ने अभी तक Olympia की अपनी प्रेप भी स्टार्ट नहीं करी और ये भी पॉसिबल है कि ब्रैंडन शायद इस साल Olympia में ना भी खेले। तो कुछ भी स्टेटस अपडेट उनका नहीं है। अब्दुल्ला ने यही बोला कि ब्रैंडन करी के साथ में अब मुझे वो एक मज़ा आ ही नहीं रहा था और मुझे पता है अब वो दम नहीं बचा उनके अंदर, इसीलिए मैंने उनको छोड़ दिया। बाकी अब्दुल्ला का ये भी कहना है कि उन्होंने अब दोबारा से बदर बुदाई को ज्वाइन कर लिया है और ऑक्सीजन जिम के अंदर ही वो अब TRAINING दे रहे हैं, यानी कि दूसरे एथलीट्स के साथ में अब काम कर रहे हैं। पर ब्रैंडन को इसलिए ही उन्होंने छोड़ा क्योंकि ब्रैंडन अब कभी भी मिस्टर Olympia दोबारा नहीं बन सकते। तो अब्दुल्ला की बात कुछ गलत नहीं है, लेकिन छोड़ने का या ज्वाइन करने का डिसीजन हमेशा एक पर्सनल होता है, उसको इस तरीके से कहना थोड़ा सा गलत हो जाता है। ऐसे बहुत सारे एथलीट्स हैं, बहुत सारे कोचेज़ हैं जो इस लेवल पे नहीं है जहाँ पर कि आज हार्डी शुपन या डेरेक लंसफोर्ड खड़े होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि नीचे के एथलीट्स के साथ कोई कोच काम करने को तैयार नहीं है। ब्रैंडन करी तो एक टाइम पे थे भी टॉप के कंटेंडर। हाँ, अब ये हो सकता है कि ब्रैंडन की भी अपनी मर्जी हो, वो भी ना काम इनके साथ करना चाहते हो, तो बहुत सारे रीजंस हैं, इनका ये अपना रीज़न है, इन्होंने इस तरीके से अपनी बात को रखा। और ये थोड़ा सा रूड लगा क्योंकि जब एथलीट्स के साथ में कोचेस काम करते हैं ना, तो ये कोई भी दिक्कत परेशानी आ जाए हमेशा अपने एथलीट को सपोर्ट करते हैं किसी भी तरह, पर जब छोड़ देते हैं ना तो एकदम ऐसे बोल देते हैं कि उसमें वो पोटेंशियल ही नहीं था, वो दम ही नहीं था। तो छोड़ने के बाद में ऐसी बातें करना थोड़ा सा रूड हो सकता है। अगेन ये ना ऐसी बात है जिस पे आप कितना मर्जी आर्ग्यूमेंट कर सकते हो। ठीक है यार, अब मैं इसमें बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि उनकी मर्ज़ी, उन्होंने छोड़ा।
आप लोग बताओ आपका क्या इसमें सोचना है। आ, बाकी hope for the best, Brandon Curry जो भी करे बढ़िया करे। अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, अब मिलते हैं नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।